दोस्तों, आज की जो video है ना, ये सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट video है, क्योंकि आज मैं बताऊंगी अगर आपके पार्टनर में ये दो लक्षण हैं तो ऐसे पार्टनर को आपको कभी नहीं छोड़ना चाहिए। मतलब ऐसे पार्टनर बहुत ही किस्मत से मिलता है। तो अगर आपके पार्टनर में ये दो लक्षण हैं तो आप बहुत ही ज़्यादा lucky हो और ये पार्टनर को आप कभी मत छोड़ना। तो बहुत बार ऐसा होता है लोगों को पता ही नहीं चलता कि हमारे पार्टनर में यूनिक कौन सा क्वालिटी है जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो इसी वजह से ये video बनाई मैं। अगर ये दो लक्षण आप अपने पार्टनर में देख सकते हो तो बहुत ही आप निश्चिंत हो जाना, ऐसे पार्टनर आपके लिए बेहद अच्छा होने वाला है। तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं कौन सा वो दो लक्षण है। अगर पार्टनर में रहे तो ऐसा पार्टनर बहुत ही किस्मत वाले को ही मिलता है। ये लड़का लड़की सबके लिए समान कारीगर है। मतलब ये जो दो क्वालिटी मैं बताने वाली हूँ लड़कों में भी हो सकता है, लड़की में भी हो सकता है, ठीक है। तो सबके लिए video है, सभी बड़े ध्यान से सुन लीजिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट video है। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल में पहली बार आ रहे हो तो आप भी सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली कोई भी video आप मिस ना करो। तो दोस्तों पहली क्वालिटी में आ जाते हैं। सबसे जो पहली क्वालिटी है ये है, कभी-कभी आप देखे होंगे पार्टनर आपको सारी बातें शेयर करते हैं। मतलब अगर वो ऑफिस गया तो क्या-क्या हुआ सुबह से लेके रात तक वो आपको पूरा बताते जाते हैं। इससे क्या होता है, आपको इरिटेशन हो सकता है कभी-कभी, अरे यार क्या तुम रामायण राम कथा लेके बैठ गए, ये हुआ वो हुआ, कुछ चलो ना कुछ नए बातें करते हैं, कुछ अलग बातें करते हैं। तो ऐसा आप मत करो। अगर कोई इंसान अपने सारी दिनचर्या आपको पूरा खोल के बता रहा है, इसका मतलब वो कितना ज़्यादा ऑनेस्ट है, आप ये समझो, ठीक है। देखो ऑनेस्टी बताने से नहीं होता कि मैं ऑनेस्ट हूँ, मैं तुम्हें कभी कुछ नहीं छुपाऊंगा, ये सब वो बोलते हैं, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। तो ऐसे पार्टनर किसी काम का नहीं है। लेकिन जो एक्चुअल में ऑनेस्टी दिखा रहा है वही आप लोग समझ नहीं पाते हो, आप लोगों को उसका वो ऑनेस्टी बोरिंग लगता है। तो यही आप लोग गलती करते हो, उसकी ऑनेस्टी को समझो, देखने की कोशिश करो। जो इंसान सुबह से लेकर रात तक क्या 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 सारी चीज़ें आपको ऐसे ही खोल के बता रहा है, तो इससे बड़ी ऑनेस्टी और क्या हो सकता है। तो अगर आपके पार्टनर में ये गुण है कि वो सारा का सारा आपको एकदम से रिपोर्ट की तरह बताने लगता है, कभी-कभी तो आप बोर भी हो जाते हो, तो ये बहुत ही यूनिक खास क्वालिटी है। और ये लक्षण अगर आपके पार्टनर में है तो ऐसे पार्टनर को सच में कभी नहीं छोड़िए, यकीन मानिए पार्टनर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। वो आपको ऐसा मानते हैं कि आप इतना इम्पोर्टेंट पर्सन हो जिससे कि इस पूरे दिन के सारे बात ना बता के उसको चैन नहीं आता है, उसको अच्छा नहीं लगता है, तो वो आपको बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझो। और ऐसे पार्टनर अगर आपको मिले हैं, बिल्कुल उसको मत छोड़ो, उससे बोरिंग मत हो जाइए, उसको समझने की कोशिश कीजिए, उसके ऑनेस्टी को देखने की कोशिश कीजिए, ठीक है। ये हुई आपकी फर्स्ट लक्षण। दूसरा है दोस्तों, जो आपकी feelings की कदर करे। अब feelings की कदर करना मतलब ये नहीं कि वो आपको मीठी मीठी बातें करते हैं कि मैं आपकी feelings की कदर करता हूँ या फिर करती हूँ, ऐसा बात नहीं है। देखो, बोलने से नहीं होता, आप उसके अंदर वो चीज़ है या नहीं वो चीज़ देखने की कोशिश करो। देखो, feelings को समझने की मतलब है, feelings को कदर करने की मतलब है। मान लो आप बहुत खुश हो और वो कुछ भी चीज़ों से, कुछ भी कारण से, कुछ भी उसके लाइफ में हुआ है जिससे वो दुखी है, लेकिन फिर भी वो अपने दुख को साइड में रख रहा है, आपके खुशी के साथ वो एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा है, वो आपके साथ खुश होने की कोशिश कर रहा है। इससे कहते हैं feelings को कदर करना। या फिर मान लो वो बहुत ज़्यादा खुश है, उसके लाइफ में कुछ नया हुआ है, कुछ प्रमोशन लगा है या लॉटरी लगा है, कुछ भी हुआ है, लेकिन आप दुखी हो, तो वो अपनी खुशी को साइड में रख रहे हैं और आपके दुख में वो दुखी होने की कोशिश कर रहा है, वो आपकी दुख को समझ रहा है, वो अपनी खुशी को ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं दे रहे। तो अगर ऐसा पार्टनर है जो आपके feelings के अकॉर्डिंग खुद को ढालने की कोशिश करते हैं और आपके feelings के अकॉर्डिंग रिएक्ट करते हैं, ठीक है। देखो, ये बोलने वाली बात नहीं होता है कि मैं तुम्हारे feelings को समझता हूँ या फिर समझती हूँ, ये बोलने वाली बात नहीं होती है, ये एक्चुअल में देखने वाली बात होती है। आप देखो कि वो कर क्या रहा है, उसका एक्शन देखो कि आपकी feelings के साथ वो कितना खुद को एडजस्ट कर रहा है। अगर आप ये चीज़ देखते हो कि हाँ वो मेरे ही feelings को ज़्यादा प्रायोरिटी देता है, अपने feelings को साइड में रखता है, तो ये पार्टनर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। ऐसे पार्टनर को आप कभी जाने मत दो, ऐसे पार्टनर आपको कभी नहीं मिलेगा। ऐसे पार्टनर बहुत ही कम लोगों को मिलता है। सब अपने ही feelings को ज़्यादा कदर करते हैं, ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं। पहले अपनी खुशी तो खुशी, अपने गम तो गम, लेकिन जो पार्टनर अपने खुशी या गम को साइड में रख के सबसे पहले आपकी feelings की कदर करते हैं, आपकी खुशियाँ गम के हिस्सा बनते हैं, तो ऐसे पार्टनर बिल्कुल ही किस्मत वालों को मिलते हैं। अगर आपको मिले हैं तो आप बहुत ज़्यादा किस्मत वाले हो। ऐसे पार्टनर को कभी मत खोने दीजिए, ठीक है। और ये दो लक्षण आपके पार्टनर में है या नहीं है, या फिर कौन सा लक्षण आपके पार्टनर में है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और ऐसे videos रेगुलरली चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। और अगर आप मेरे से डायरेक्ट कॉल में बात करना चाहते हो तो कॉल मी फोर से या फिर स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर पेड कॉलिंग बुक करके भी आप मेरे साथ डायरेक्ट कॉल पे बात कर सकते हो। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।